नमस्कार, मैं हूं अंशिता। तो महाराष्ट्र की राजनीति का ड्रामा अभी खत्म नहीं हुआ है। ajeet pawar इधर दिल्ली में बंद कमरे में मोदी से मिलकर गए और उधर मुंबई में udhavthakkarey के साथ दरवाजा बंद कर लिया। अब कहा जा रहा है कि ajeet pawar ने sharad pawar से बगावत कर तो डाली है, लेकिन आगे बढ़ने में उनका दिल डोल रहा है और उनकी पूरी कोशिश है कि किसी तरह से चाचा का आशीर्वाद मिल जाए, इसीलिए वो sharad pawar का दिल जीतने की कोशिश कर रहे हैं। अब इसकी तीन वजह समझ में आती हैं। तो पहली वजह कि ajeet pawar केवल sharad pawar का गुस्सा दूर करना चाहते हैं। दूसरी वजह, ajeet pawar ncp को पूरी तरह से bjp के साथ लाना चाहते हैं। और तीसरी वजह, ajeet pawar ये संदेश देना चाहते हैं कि वो sharad pawar की हरी झंडी मिलते ही ncp में वापसी आ जाएंगे। तो जानकारों का दावा है कि जब sharad pawar ने अजीत को भाव नहीं दिया तो अब उन्होंने उद्धव के सहारे रास्ता बनाने की कोशिश की है। तो पूरा मामला क्या है इसको विस्तार से समझेंगे, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कीजिए और वीडियो को लाइक भी कीजिए। तो चलिए, ये तो हो गई आपकी और हमारी बात। अब बात करते हैं असली मुद्दे की। तो मुद्दा ये है कि अजीत और उद्धव की मुलाकात हुई है। जी बिल्कुल सही सुना आपने, ajeet pawar और udhavthakkarey के बीच बड़ी तगड़ी वाली मुलाकात हुई है। आप भी सोच में पड़ गए होंगे कि 18 जुलाई को एनडीए की बैठक में शामिल होने के बाद अगले ही दिन यानी कि 19 जुलाई को अजीत का उद्धव से मिलना सवाल तो खड़े करता है। इसीलिए जैसे ही खबर आई कि विधान भवन में अजीत ने उद्धव से मुलाकात की है, राजनीति के जानकारों के कान खड़े हो गए। सियासी गलियारों में चर्चा का बाजार गर्मा गया। हर तरफ बात हो रही है कि इस मुलाकात के क्या मायने हैं। हालांकि इसे शिष्टाचार भेंट बताया जा रहा है, लेकिन जिन परिस्थितियों में ये मुलाकात हुई है, ये शिष्टाचार भेंट तो हरगिज नहीं लगती, क्योंकि इस बैठक में उद्धव के बेटे आदित्य ठाकरे और शिवसेना यूबीटी के कई विधायक भी मौजूद। इसलिए जानकार तो दावा कर रहे हैं कि ajeet pawar वापसी का रास्ता तलाश रहे हैं। यही वजह है कि एनडीए की बैठक के अगले ही दिन वो उद्धव से मिले। कुछ का तो दावा ये भी है कि इसकी वजह प्रफुल्ल पटेल भी हो सकते हैं, क्योंकि प्रफुल्ल पटेल ही वो नेता हैं जो विपक्षी दलों की पहली बैठक जो पटना में हुई थी उसमें मौजूद थे। इसके बाद ncp में बगावत हो गई और उन्होंने अजीत का हाथ थाम लिया। 2 जुलाई को पवार ने डिप्टी सीएम पद की शपथ भी ले ली। इसके बाद प्रफुल्ल पटेल 18 जुलाई को एनडीए की बैठक में शामिल हुए। उसके ठीक अगले दिन अजीत और उद्धव की मुलाकात होती है। ये कोई साधारण बात नहीं है। अब जानकार कयास लगा रहे हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि अजीत और प्रफुल्ल पटेल को एनडीए के मुकाबले india ज्यादा मजबूत लग रहा हो, इसलिए अजीत विपक्षी दलों से नजदीकी बढ़ा रहे हैं। डिप्टी सीएम बनने के बाद अजीत पहली बार उद्धव से मिले, वो भी एनडीए की बैठक के अगले ही दिन।
अब सवाल ये है कि ऐसा दावा क्यों किया जा रहा है कि अजीत वापसी की राह तलाश रहे हैं? ऐसा भी तो हो सकता है कि उद्धव एनडीए में घुसने की कोशिश कर रहे हैं, जैसा कि तमाम मीडिया चैनलों पर फैलाया भी जा रहा है। तो इस पर जानकारों का दावा है कि अगर उद्धव एनडीए में घुसने की कोशिश कर रहे होते तो अजीत उद्धव से मिलने नहीं, बल्कि उद्धव अजीत से मिलते। दोनों बातों में अंतर मामूली है, लेकिन इसके मायने बहुत गहरे हैं। तो यहाँ एक और बात गौर करने वाली है कि ajeet pawar जब एनडीए की बैठक के लिए दिल्ली आए थे तो मोदी इकलौते नेता से बंद कमरे में मिले थे और वो थे ajeet pawar. उस समय bjp के अध्यक्ष जेपी नड्डा तो वहां मौजूद थे, लेकिन महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे या दूसरे डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस नहीं थे। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि मोदी ने उन्हें कोई संदेश दिया हो और वो वही पहुंचाने के लिए सीधे udhavthakkarey से मिलने पहुंच गए हों। राजनीति में कुछ भी असंभव नहीं है। वैसे भी उद्धव और bjp पुराने साथी रहे हैं। अब दूसरी बात पर आते हैं कि ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि अजीत उद्धव के सहारे शरद पवार का दिल जीतने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि उद्धव से पहले अजीत ने शरद पवार से मुलाकात की थी, वो भी तीन बार। हालांकि शरद पवार ने अजीत को अहमियत नहीं दी या साफ शब्दों में कहा जाए तो खास नहीं डाली। गौर कीजिए, 18 जुलाई को एक तरफ एनडीए तो दूसरी तरफ india की बैठक हुई। उससे एक दिन पहले यानी कि 17 जुलाई को ajeet pawar एक बार फिर से सभी बागी विधायकों के साथ बड़े पवार से मिलने why we Chavan centre वाले दफ्तर पहुंच गए। इस बार लगभग सभी बागी विधायक उनके साथ थे। शरद पवार से मिलकर निकले विधायकों से जब पत्रकारों ने पूछा कि साहब से क्या बात हुई, तो सबने कहा उन्होंने हमारी बातों को पूरी गंभीरता से सुना, हम जो भी कहना चाहते थे उन्होंने बोलने का पूरा मौका दिया, लेकिन उन्होंने हमारी किसी बात का कोई जवाब नहीं दिया। प्रफुल्ल पटेल भी इस मुलाकात के दौरान मौजूद थे। उन्होंने कहा कि हम सबने मिलकर उनसे अनुरोध किया कि पार्टी को टूटने मत दीजिए, ncp को एकजुट बनाए रखिए, लेकिन हमारी भी बात पर उन्होंने कुछ नहीं कहा। अब यहाँ गौर करने वाली बात यह भी है कि ncp के बागी गुट की तरफ से ही बार-बार अपील की जा रही है कि ncp को टूटने मत दीजिए। तो सवाल है कि ncp तोड़ी किसने, अपना नया संगठन और दफ्तर बनाया किसने? आपको याद भी होगा, शपथ ग्रहण के अगले ही दिन एक विधायक और सांसद के सुर बदल गए थे। उन्होंने कहा था कि हम शरद पवार के ही साथ हैं, जबकि दोनों ही 2 जुलाई को शपथ ग्रहण में मौजूद थे। यही नहीं, शरद पवार ने बागियों को चेतावनी दी थी कि इस बगावत का अंजाम तो भुगतना ही पड़ेगा। इसके तुरंत बाद छगन भुजबल पस्त पड़ गए थे। उन्होंने शरद पवार से कहा था कि आपके साथ कुछ ऐसे नेता हैं जो पार्टी को खत्म करना चाहते हैं, आप उन्हें हटा दें तो हम फिर से आपके साथ आ जाएंगे। यानी शपथ लेने वाले मंत्री शरद पवार की एक चेतावनी से आग्रह की मुद्रा में आ गए। कुल मिलाकर ncp के बागियों की तरफ से पार्टी को जोड़ने की कोशिश लगातार जारी है। हाँ, ये बात अलग है कि शरद पवार इस पर ध्यान नहीं दे रहे।
अजीत फिर भी ncp में वापसी चाहते हैं और इसके लिए उद्धव का सहारा ले रहे हैं। ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि जब अजीत ने शरद पवार से मुलाकात की थी, उसके तुरंत बाद शिवसेना यूबीटी के नेता संजय राउत का बयान आया था। उन्होंने तंज कसते हुए कहा था कि हम होते तो इन लोगों को भाव ही नहीं देते। संजय राउत ने कहा था कि हम होते तो ऐसे गद्दारों और अवसरवादियों के लिए दोबारा दरवाजा ही नहीं खोलते, लेकिन सबकी विचारधारा udhavthakkarey जी जैसी तो नहीं होती। संजय राउत ने आगे कहा था कि जिन लोगों ने विश्वासघात किया है और धोखा दिया है उनके लिए दरवाजे नहीं खुलने चाहिए। यही नहीं, राउत ने यह भी कहा था कि ajeet pawar को अयोग्यता का डर सता रहा है, इसीलिए वो शरद पवार के दरवाजे पर खड़े हैं, लेकिन पवार साहब को इस झांसे में नहीं आना चाहिए। अब जरा सोचिए कि संजय राउत के इन बयानों के बावजूद अजीत ने उद्धव से मुलाकात की। इतनी बेइज्जती के बाद भी अजीत उद्धव से मिलने पहुंचे, इसके क्या मायने हैं सिवाय इसके कि ajeet pawar वापसी की राह तलाश रहे हैं, लेकिन उद्धव के अलावा उन्हें कोई सूत्रधार नजर नहीं आ रहा है। आप इस मुलाकात को लेकर क्या सोचते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, Facebook पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।